हेलो गाइज, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप बिना किसी सोफ्ट्वेर के Windows 10 में स्क्रीन रिकोडिंग कर सकते हैं इसके लिए सिंप्ली आपको टास्क बार में Windows पर क्लिक करना है फिर आपको सेटिंग पर क्लिक करना है यहां पर आपको यह कैसा इंटरफेस मिल जाएगा आपको यहां पर गेमिंग का एक उप्शन मिलेगा यहां पर आपको क्लिक करना है मेक शोर कि आपका गेमिंग बार ओन हो अगर यह ओफ है तो इसे ओन कर लीजिएगा यहाँ पर आपको काफी सारे shortcut मिल जाएंगे इसी में ही आपको screen recording के लिए भी shortcut मिल जाएगा यहाँ पर जो screen recording के लिए shortcut है वो है windows प्लस alt key प्लस R यह by default है बट आप इसे अपने हिसाब से change कर सकते हैं इसके अलब आपको यहाँ recording के लिए और भी अच्छे options मिल जाएंगे इसके लिए आपको captures पर जाना है यहाँ पर आप audio quality, frame rate, video quality सब अपने हिसाब से set कर सकते हैं अब आपस आते हैं home screen पे screen record करने के लिए आपको यहाँ shortcut key windows प्लस alt प्लस R प्रेस करना है इसके बाद में आपको एक note मिलेगा कि यह home screen and file explorer को record नहीं कर सकता यह इसका एक drawback है but don't worry, यह सभी game applications और डूसरी applications जैसे browser, youtube, powerpoint presentation, microsoft और जितनी भी applications है सभी को यह बहुत आसानी से अच्छी quality में record कर सकता है जैसे माल लीजिए मुझे कोई presentation के recording करनी है तो मुझे simply उस presentation को open करना है जिसकी मुझे recording करनी है and shortcut की windows प्लस alt प्लस R प्रेस करना है और यह recording start हो गई है अब आप mic चाहें तो on कर सकते हैं, off कर सकते हैं जैसा भी आप चाहें उसे रख सकते हैं और अपनी screen record कर सकते हैं तो guys यह था windows 10 का inbuilt screen recorder अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like कीजिए, अपने friends के साथ में share कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए Thank you so much